हलो दोस्तो स्वागत हैपसीपी का लक्षी कर्वी में दोस्तो इस चैनल के माद्यम से हमेशा आपको रियल वेकेंसी की जानकारी दी जाती है और हर दीन एक न्यू गवर्मेंट जॉप की नुपकार में सार आपको दी जाती है तो अगर आपने हमेरे चैनल पर पहली बार विजिट किया है तो प्लीज चैनल को सस्क्राइब करना ना भूलिएगा बात करें दोस्तो आज की वेकेंसी थी तो दोस्तो आज की वेकेंसी जो आई है दोस्तो वो रक्षमंत्राले से आई है अगर आप दोस्तो 10th pass हैं तो बिल्कुल इस post के लिए आप apply कर सकते हैं इसके बारे माधिक जनकारी के लिए दोस्तो हमारे चैनल को subscribe करना न भूलिएगा चले दोस्तो वीडियो शुरू करते हैं बात करें दोस्तो यह vacancy आई कहा से है जो 24 के दोस्तो इसके लिए आज रिट देखने को मिलेगी फीस पेमेंट के लिए आज रिट की बात करें दोस्तो यह अभी जार आफरेल 24 को देखने को मिलेगी exam date की बात करें दोस्तो तो यह notified अभी नहीं हुआ है दोस्तो देखते हैं कब तक इसका exam rate आ सकता है बात करें दोस्तो एज़े बिटी डिटेल कीत यहाँ पर दोस्तो एने 10th past candidate can apply for tradesman and waserman दोस्तो अगर आप 10th past हैं दोस्तो तो यहाँ पर आप tradesman and waserman दोनों के लिए apply कर सकते हैं बात करें दोस्तो salary कीत यहाँ पर दोस्तो आपको 19,900 तक salary देखने को मिल सकती है दोस्तो और allowance मिला की बात करें दोस्तो यहाँ पर 36,000 रुपय तक salary यहाँ पर देखने को मिल सकती है यहाँ पर application piece की बात करें दोस्तो तो application piece 100 रुपीस आपको pay करने पड़ेगी दोस्तो वो भी सभी category को compulsory है बात करें दोस्तो selection process की तो यहाँ पर selection will be based down return exam दोस्तो आपका selection return exam के उपर निर्धारित होगा दोस्तो उसके बात करें दोस्तो shortlisted candidate को यहाँ पर skill test के लिए फिजा जाएगा और final stage में दोस्तो आपको document verification किया जाएगा दोस्तो अगर आप return exam और skill test clear करते हैं तब उसके बात दोस्तो आपको syllabus की बात करें दोस्तो यहाँ पर आपको notification में जो PDF दिया गया है दोस्तो उसमें आपको syllabus देखने को मिल जाएगा उसका link दोस्तो आपको description देखने को मिल जाएगा अधिक जनकारी के लिए दोस्तो प्लीज पूरा notification दियाँ से पढ़ लिजीएगा बात करें दोस्तों यहाँ पर age limit की तो 11,4,22 को दोस्तों अगर आप 18 से 25 साल की बीच में हैं दोस्तों इसके लिए आप apply कर सकते हैं दोस्तों यहाँ पर आपको age relaxation भी देखने को मिलेगा दोस्तों जैसे की ST और SC को दोस्तों यहाँ पर 5 साल तक age relaxation देखने को मिल सकता है वहीं पर OBC की बात करें दोस्तों तो 3 साल तक यहाँ पर आपको age relaxation देखने को मिलेगा next process की बात करें दोस्तों how to apply तो step 1 में दोस्तों take print out of the application form दोस्तों सबसे पहला काम आपको होना चाहिए application form का आप print out निकाल लेजेगा उसके बाद दोस्तों second step पे आपको पूरा form complete भर लेना है दोस्तों बिलकुल सही तरीके से उसके बाद step 3 में बात करें दोस्तों यहाँ पर आपको attach all necessary document दोस्तों सभी उपयोगी document दोस्तों आप यहाँ पर attach कर लेंगे दोस्तों और साथ ही साथ application form भी attach कर लेंगे दोस्तों इसके साथ ही दोस्तों फीस की बात करें तो आपको postal order के थुरू यहाँ पर फीस payment करना है उसके बाद दोस्तों जो पूरा data complete भर लीजेगा और वो लिखापा दोस्तों यहाँ पर जो given address दिया गया है वो आपको description box में देखने को मिल जागा दोस्तों उस पर speech post कर देना है बात करें दोस्तों job location की तो है चे नहीं ठीक है दोस्तों thanks for watching अगर मेरे वीडियो आपको अच्छा लगा हूँ इन्फार्मेट्री लगा हूँ तो प्लीज दिल से like share and subscribe कर लिजेगा और अहां बेले गन पर भीट कर दीजेगा ताकि आने वाले सभी वीडियोगा और डिपीस तन आपको लगतान मिलता रहे हर दिन एक new government job के अपडेट के लिए दोस्तों please हमारे चैनल को subscribe करना ना भूलिएगा चले दोस्तों मिलते हैं नेक्स वोड़े में ऐसी important information के साथ